Hello everyone, welcome to all. तो आज हम लोग देखेंगे predicate के हिस्से में कैसे हम लोग डिवीज़न करेंगे ऑब्जेक्ट और जीरेंड का पार्ट अगर कहीं पर दिया होगा। लास्ट एपिसोड में हम लोगों ने टेबल नंबर थ्री देखा था, जिसमें हम लोग predicate के पार्ट्स में कर रहे थे डायरेक्ट और इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट को सेपरेट। तो अगर आपने लास्ट वीडियो नहीं देखा है तो उसको आप लिंक में जाकर उसको देख सकते हैं, उसका आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। इसके अलावा प्लेलिस्ट आपकी पूरी बनी हुई है, वहाँ से आप इसे चेक कर सकते हैं। तो वहाँ से डिटेल आपको इसको मिल जाएगा। आप पिछला वीडियो देख लेंगे तो आपको क्लियर हो जाएगा कि और भी किस तरह के डायरेक्ट और इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट मिलते हैं हमें किसी सेंटेंस में predicate पार्ट में। तो अभी हम लोग subject का पार्ट तो देख चुके थे इससे पहले, बट अब ऑब्जेक्ट में जो भी हिस्सा आ रहा है, predicate में जो हिस्सा आ रहा है उसमें ऑब्जेक्ट और जीरेंड में कैसे डिफरेंस करना है ये चीज़ समझेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं और समझते हैं। जैसे हमारे सामने एक सेंटेंस दिया हुआ है, ही लाइक्स ईटिंग फिश। तो अभी ध्यान से समझिएगा, इस जगह पे कहा जा रहा है ही, और ही के बाद में जो वर्ब यूज़ की गई है उस वर्ब में एस या ई एस वाला सेक्शन चल रहा है, यानी ई एस लगाया गया है। दैट मीन्स यहाँ पर एस लगा दिया गया केवल, तो लाइक्स जो है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में एस लगा के इसे प्रेजेंट का इनडेफिनिट सेंटेंस बनाया गया है। फोकस करेंगे बात पे तो समझ में आएगा, प्रेजेंट का इनडेफिनिट जिसका अर्थ निकलता है पसंद करता है या ती है। लास्ट में वर्ड सुनाई देता है हमें ता और साथ में है सुनाई देता है, जो कि प्रेजेंट इंडेफिनिट की पहचान भी होती है। तो इस सेक्शन से हम ये चीज़ पहचान जाएंगे कि subject के साथ में ही लाइक्स लिखा है, प्रेजेंट इंडेफिनिट है। बट इसके बाद जब हम देखेंगे तो यहाँ पर एक वर्ब की आईएनजी फॉर्म मिल रही है, जो कि इसके पहले कोई हेल्पिंग वर्ब नहीं है। तो मैंने स्टार्टिंग में ही आपको एक बार बताया था, फिर भी आप समझ लें इस चीज़ को कि जब भी किसी वर्ब के पहले यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब नहीं दी होती है तो वो वर्ब वहाँ पर एज अ ऑब्जेक्ट या subject का काम करता है, जो कि जीरेंड कहलाता है। तो ये चीज़ यहाँ पर आप समझेंगे कि यहाँ लाइक के बाद में ईटिंग लिखा हुआ है, ईटिंग आईएनजी के साथ लगा है, जो कि यहाँ पे वर्ब का काम नहीं कर रहा है, यहाँ पर ये एडवर्ब का काम कर रहा है, जो एक जीरेंड है एग्जैक्टली। और यहाँ पर फिश जो है उसके साथ में ये वर्ड जुड़ा हुआ है। तो इस चीज़ को आप ध्यान रखिएगा यहाँ पर कि यहाँ जब भी इसके पहले कोई हेल्पिंग वर्ब नहीं दी होगी तो ये जीरेंड का सेक्शन में पहुँच जाएगा। तो इस तरह से आप इस कन्फ्यूज़न को दूर करेंगे। अगर मान लीजिए कि यहाँ पर सेंटेंस एग्जाम्पल की बात करते हैं, अब यहाँ पर अगर मान लीजिए लाइक्स ना दिया होता, अब यहाँ पे लिख देते हम ही इज़ और सेंटेंस बोलते ही इज़ ईटिंग फिश, तो इसका मतलब होता कि वह मछली खा रहा है। अब यहाँ पे कहा जा रहा है ही लाइक्स ईटिंग फिश, उसे मछली खाना पसंद है, वह पसंद करता है मछली खाना, तो इसलिए इसका अर्थ बिल्कुल बदल गया है। तो यही हिस्सा जो है जीरंड के पार्ट में पहुंच रहा है। तो जब भी हम सेंटेंस को डिवीज़न करेंगे, predicate का हिस्सा डिवीज़न करने का तरीका पहले की तरह है कि जो भी वर्ब या हेल्पिंग वर्ब मिलेगी उसी जगह से हम बाकी का हिस्सा अलग कर देंगे, पूरा का पूरा पार्ट predicate कहलाएगा। मगर predicate में भी जो टुकड़े होते हैं उसे हम ऐसे पहचानेंगे, जो मेन वर्ब है यहाँ पर मेन वर्ब को हम निकाल के अलग रख देंगे और उसके बाद में उसका जो जीरेंडल पार्ट है उसको हम अलग रख देंगे। तो इस तरह से हमें चीज़ों को अलग करनी होगी। नेक्स्ट सेंटेंस में कह रहा है कि I do not like gossip gossiping.
गॉसिपिंग का मतलब होता है बातचीत करना या फिर ढेर सारी जो है इधर उधर की बातों करके बकवास जिसे बोल सकते हैं करना, इस टाइप का। तो यहाँ पे डू नॉट लाइक कहा गया है, यानी पसंद नहीं करता है। तो आई के साथ में डू लगता है नेगेटिव सेंटेंस बनाने के लिए प्रेजेंट के इंडेफिनिट में, तो यहाँ पे डू लगा देंगे। उसके बाद नॉट का यूज़ कर दिया गया है। फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है लाइक, जो कि यहाँ पे पुट है, और ये तीनों पार्ट होने के बाद में ऑब्जेक्ट का जो हिस्सा है लास्ट में ध्यान से देखेंगे तो वर्ब की आईएनजी फॉर्म लिखी हुई है, जो कि उसके पहले वहाँ पर कोई भी हेल्पिंग वर्ब नहीं है। इसका मतलब ये वर्ड यहाँ पर जो दिया हुआ है यहाँ पर वर्ब का काम नहीं कर रहा है, ये यहाँ पर ऑब्जेक्ट का काम कर रहा है, तो इसलिए यहाँ पर इसे हम लोग जीरेंड कंसीडर करते हैं। तो बात को फोकस करते हुए चलेंगे, समझ में आ जाएगा कि जब भी वर्ब का काम वो ना करे तभी वो जीरेंड यहाँ पे होगा। आईएनजी लगा होता है, जीरेंड की पहचान ये है, बड़े आसानी से पहचान लेंगे जीरेंड किसे कहते हैं हम लोग। तो एग्जैक्टली यहाँ पर यही चीज़ दी हुई है, इसीलिए जो predicate का हिस्सा है उसमें ये पार्ट इसी तरह से अलग हो गया है। नेक्स्ट सेंटेंस में ऐसे ही है बिल्कुल कि यू डिड नॉट लाइक. अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा ये सेंटेंस पास्ट का इंडेफिनिट है बट नेगेटिव में है। डिड का यूज़ किया गया है, डिड जैसे ही यूज़ होता है subject के बाद में वो पास्ट का इंडेफिनिट सेंटेंस तो होता है बट नेगेटिव सेंस में स्टार्ट हो जाता है। डिड के बाद में नॉट लगा है, उसके बाद लिखा है लाइक, इसका मतलब ये हुआ वो पसंद नहीं करता था। अब क्या नहीं पसंद करता था वो बाद में कहा गया है, प्लेइंग चेस, चेस को खेलना, चेस मतलब शतरंज, तो शतरंज को खेलना, प्लेइंग मतलब होता है खेलना, तो शतरंज खेलना उसे पसंद नहीं था, इस तरह से। तो यहाँ पर भी बिल्कुल वही चीज़ है कि देखिए वर्ब है प्ले और प्ले के साथ आईएनजी लगा है, मतलब ये वर्ब की आईएनजी फॉर्म है, मगर जिस जगह पर ये प्लेस है इस यहाँ पर ये वर्ब का काम नहीं कर रहा है। तो वर्ब का काम अगर ये कर रहा होता तो इसके साथ हेल्पिंग वर्ब यहाँ पर इसके पहले लगी हुई होती, इसीलिए यहाँ पर ये जीरेंड के हिस्से में कंसीडर किया जा रहा है। नेक्स्ट सेंटेंस में ऐसे कह रहे हैं कि मोहन डिसलाइक्स गैम्बलिंग, कि मोहन को गैम्बलिंग मतलब जुआरा, जुआ खेलना, ये सब चीज़ करना पसंद नहीं है। तो इस जगह पर डिसलाइक्स जो है वो वर्ब का काम कर रहा है, जिसमें एस या ई एस लगा है, प्रेजेंट का इंडेफिनिट सेंटेंस बना है, मोहन एक वचन है इसलिए। फिर उसके बाद गैम्बलिंग लिखा गया है, वर्ब की आईएनजी फॉर्म है, तो यहाँ पर भी ये जीरंड का काम कर रहा है। तो इस चीज़ को यहाँ पर क्लियर कर लेंगे तो काफ़ी चीज़ें आपको जो है आगे आसान हो जाएंगी इसका अनसॉल्व लगाने में, क्वेश्चन सॉल्व करने में। तो देखिए पार्ट बिल्कुल आसानी से आप पढ़ भी सकते हैं, यहाँ पे रूल एकदम फिक्स करके लिखा है, आप चाहे तो इसका स्क्रीनशॉट ले लें, आपको जो रिवीजन करने में आसानी हो जाएगी, नोट्स बनाने में आसानी हो जाएगी। तो predicate का जो हिस्सा होता है वर्ब की फॉर्म और प्लस आईएनजी जोड़ के दोनों को बनाया जाता है। यहाँ पे eating fish, gossiping, playing chess और गैम्बलिंग, ये जीरंड के ही सारे तरीके हैं, जीरंड यहाँ पर बताया गया है। तो इस तरह से हम इस चीज़ों को पहचान सकते हैं। चलिए अब आगे टेबल नंबर फाइव देखते हैं कि टेबल नंबर फाइव में किस तरह से हम इस चीज़ों को अलग करेंगे। अभी हम लोगों ने जीरंड समझा। जीरंड मैंने बताया कि वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस उसके साथ आईएनजी जब लगा देते हैं तो यही जीरंड कहलाता है। इसको हम लोग वर्ब की आईएनजी फॉर्म भी बोलते हैं, लेकिन जब ये वर्ब का काम करता है तभी हम इसे वर्ब की आईएनजी फॉर्म बोलते हैं। अगर ये ऑब्जेक्ट का काम करेगा या फिर subject का काम करेगा तो उस जगह पर ही हम इसको यहाँ पर जीरंड बोलना शुरू कर देंगे।
अब यहाँ पर हमें नेक्स्ट टेबल से पता चलेगा कि कोई भी इन्फिनिटिव अगर दिया है उसे कैसे हम पहचानेंगे और इन्फिनिटिव एग्जैक्टली क्या होता है। तो इन्फिनिटिव क्या होता है कि टी ओ टू अगर ये प्रीपोजिशन हम किसी भी वर्ब के पहले लगा दें, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के पहले, तो ये जो हिस्सा बनेगा ये कहलाएगा इन्फिनिटिव। और इन्फिनिटिव होता क्या है? इन्फिनिटिव का अर्थ निकलता है के लिए। यहाँ पर अर्थ क्या निकल के आता है? के लिए। जैसे आपके पास एक पेन है और आप बोल दें टू राइट लिखने के लिए, तो इसका मतलब हो जाएगा टू राइट लिखने के लिए। आपके पास एक जीन्स है और बोल दें टू वियर, तो इसका मतलब हो जाएगा पहनने के लिए। तो ये उदाहरण है इन्फिनिटिव के, इस तरह से आप इसको समझ सकते हैं इन्फिनिटिव कैसे हमें बनाना है और उसका क्या अर्थ निकलता है। तो अभी हम सेंटेंस में कैसे पहचानेंगे इन्फिनिटिव, तो इस तरह इसका तरीका बहुत अच्छे से समझ लें, बड़ा ईजी है। ये सेक्शन बड़े अच्छे से क्लियर हो जाएगा कि ध्यान से समझें कि subject का पार्ट तो हम पहले समझ चुके हैं कैसे अलग किया जाता है। यहाँ पर भी हम वैसे मान के चलेंगे कि जो भी वर्ब आ रहा है, मेन वर्ब आ रहा है, वहाँ से हमें सेंटेंस आधा अलग कर लेना, जिसे predicate कहा जाएगा। लेकिन अब predicate में दो पार्ट कर लेंगे, दो पार्ट में एक इन्फिनिटिव हो गया और दूसरा हो गया यहाँ पे मेन वर्ब। बट दोनों में कैसे हम हिस्सा अलग अलग करेंगे तो ध्यान से देखें। यहाँ पे लिखा है वांट, W A N T, तो वांट का मतलब होता है कोई चीज़ को चाहना। जब आपकी कोई आवश्यकता होती है तो उसको बोलते हैं आप चाहना। तो वांट से पता चलता है कोई चीज़ हम चाहते हैं। तो यहाँ पर ये वर्ब है। वी इस जगह पर जो लिखा हुआ है, वी जो है प्लूरल subject है, यानी बहुवचन माना जाता है वी, इसीलिए उसके साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगी है। और जब वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगी होती है तो वो सेंटेंस कहलाता है प्रेजेंट का इंडेफिनिट। ये इसकी बेसिक जो है एक आइडेंटिटी है, पहचान है। लेकिन उसके बाद लिखा लिखा हुआ है वी वांट टू वर्क, हम काम करना चाहते हैं। टू वर्क मतलब काम करने के लिए हमारी इच्छा है। तो ये उद्देश्य प्रकट कर रहा है यहाँ पर। टू के बाद में जब भी वर्ब लिखा रहेगा तो इसका मतलब हमेशा यही होगा कि पर्पज़ एक शो करेगा। इन्फिनिटिव जो है हमेशा एक उद्देश्य शो करता है। इस जगह पर भी वही चीज़ है। तो जब भी टू के बाद में आपको वर्ब दिखाई दे, कोई काम करने वाला वर्ड ऐसा दिखाई दे, उसी से आप पहचान जाएंगे कि ये इन्फिनिटिव का हिस्सा है। यहाँ पर देखिए, जैसे यहाँ पे टू वॉक लिखा है, टू प्ले चेस लिखा है, टू लीव लिखा है। ये सारे के सारे हिस्से यहाँ पर किसी तरह से यहाँ पर जो वर्क बन रहे हैं ये सब के सब यहाँ इन्फिनिटिव का काम कर रहे हैं। नेक्स्ट सेंटेंस में कहा जा रहा है राजा लाइक्ड। अब ये जो टेंस बन रहा है ये प्रेजेंट का नहीं है बल्कि पास्ट का इंडेफिनिट टेंस है, क्योंकि यहाँ पर जो वर्ब लिखी गई है वो वर्ब वर्ब की सेकेंड फॉर्म है। वर्ब की तीन फॉर्म होती है, first form, second form, third form. तो यहाँ पर थर्ड फॉर्म तो हो ही नहीं सकती, क्योंकि थर्ड फॉर्म का लगने के लिए यहाँ पर कोई हेल्पिंग वर्ब होना कंपलसरी है। बट यहाँ पर जब कोई हेल्पिंग वर्ब नहीं है तो इस जगह पर ये लगा होने से डायरेक्टली यहाँ पर ये वर्ब की सेकंड फॉर्म कहा जाएगा। इसीलिए यहाँ पर क्या सेक्शन बन रहा है, राजू लाइक्ड, और उसके बाद क्या लिखा गया, टू वॉक, उसे पसंद है पैदल चलना या फिर चलना। तो टू वॉक का मतलब वैसे पैदल चलना भी होता है, केवल चलना भी कहलाता है, टहलना भी कहलाता है। तो इस जगह पर टू वॉक जो है वो इन्फिनिटिव बन रहा उद्देश्य है। तो यहाँ पर हर एक में आप फोकस करेंगे तो देखिए ये प्रीपोजिशन टू और यह रहा यहाँ पर इसके जस्ट बाद में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। तो इसी से हम लोग इसको पहचान रहे हैं। नेक्स्ट सेंटेंस में कहा जा रहा है you like, और लाइक के बाद लिखा टू प्ले चेस, तुम्हें एक प्ले जो है चेस खेलना, शतरंज खेलना पसंद है। नेक्स्ट में ऐसे ही है दे डिसाइडेड, डिसाइडेड का मतलब होता है निर्णय किया, निर्णय किया या फैसला किया, और टू लीव जाने के लिए, उन्होंने निर्णय किया जाने के लिए। तो यहाँ पर भी जो यूज़ वर्ड लास्ट में वर्ड हुआ ये इन्फिनेटिव है। तो ये एक तरीका है, बड़ा सिंपल सा वे जिससे आप इसको पहचान जाएंगे। अब इसी तरह से देखिए यहाँ पे सेक्शन हम लोग जो देखेंगे टेबल नंबर, अ, सिक्स में कि क्या-क्या ऑप्शंस और हो सकते हैं, किस-किस तरह के हमें सेंटेंस मिलेंगे जिसमें हमें इसे डिवीज़न करना होता है। तो अभी हम लोगों ने फ़िलहाल देखा कि हम लोग इन्फिनेटिव के पार्ट को कैसे अलग करते हैं, बट हम देखेंगे कि कोई कॉम्प्लीमेंट दिया हो, अगर कोई फ्रेज दिया हो तो हम उसे कैसे पार्ट आउट करेंगे। फ्रेज क्या होता है, कॉम्प्लीमेंट क्या होता है, इसे भी चलिए सेंटेंस के थ्रू समझते हैं। अब जैसे कि यहाँ पर हम लोग बिल्कुल भी subject वाले पार्ट को नहीं देख रहे हैं, subject वाले पार्ट को हम पीछे समझ चुके हैं, इसीलिए मैं इसकी बात नहीं कर रहा हूँ। अब यहाँ पर केवल predicate की बात कर रहा हूँ, predicate के हिस्से पर फोकस करेंगे और इसी के पार्ट से जो क्वेश्चंस बनने वाले हैं उसको क्लियर करेंगे। अगर आपने पीछे का वीडियो नहीं देखा है, डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा, उसे ज्वाइन कर लें, वहाँ पर आपको सारे इसके सीरीज से वीडियो मिल जाएंगे इसके पीछे के। अगर आप बेसिक कुछ चीज़ों को पहले कवर कर लेंगे तो आपको यहाँ समझने में और आसानी हो जाएगी। तो मैं यही रिकमेंड करूँगा कि आप पहले के सारे वीडियो देख लें, उसके बाद में आगे बढ़ते जाएं और एक एक स्टेप में सारी चीज़ें बता रहा हूँ, एक एक पॉइंट को क्लियर कर रहा हूँ। तो I hope कि आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है ये सब कुछ। तो टेबल नंबर सिक्स में अब एग्जैक्टली क्या है, predicate वाले हिस्से को हमने अलग किया। अब predicate वाले हिस्से में वर्ब पहचानना तो बड़ा आसान हो गया, क्योंकि हम सीधे से देखेंगे कि कोई ऐसा वर्ड जिससे हमें किसी काम के होने का पता चल रहा है वो कहलाएगा वर्ब। अब मेड है, मेड का मतलब होता है बनाना, सेकेंड फॉर्म लिखा हुआ है बट यहाँ पे इसका अर्थ होगा बनाया, तो यहाँ पर मेड जो है वर्ब है, इसलिए यहाँ पे वर्ब के हिस्से में इसको डिवाइड कर दिया। उसके बाद में ऑब्जेक्ट आया, ये ऑब्जेक्ट एक प्रोनाउन है। प्रोनाउन क्या होता है कि जब किसी का नाम ना लेके हम वहाँ पे कोई और वर्ड यूज करते हैं वो कहलाता है प्रोनाउन। तो इस जगह पे ये हिस्सा तो प्रोनाउन में आ गया। लेकिन इसके बाद अब कॉम्प्लीमेंट की हम बात कर रहे थे, तो कॉम्प्लीमेंट लिखा हुआ द मॉनिटर। अभी मैंने अपने बारे में कहा the teacher made me, teacher ने मुझे बनाया, क्या बनाया, अब लिखा हुआ द मॉनिटर। तो मॉनिटर क्या है, हमारे क्लास में जब हम होते हैं तो हमारे क्लास में एक पद होता है, एक पोस्ट होती है कि मॉनिटर तुम्हें बना दिया गया, हेड बॉय बना दिया। आप लोगों ने अपने क्लास में देखा होगा कि कोई मॉनिटर होता है और फिर वो पूरे क्लास में अकड़ में घूम रहा होता है, झाड़ रहा होता है, सबको डांट रहा होता है, इस टाइप का एक पोजीशन में आ जाता है। तो वो एग्जैक्टली क्या है, मॉनिटर एक पोजीशन है, वहाँ पे पोजीशन बन गई। तो चाहे मैं बोलूँ मैं या फिर मैं बोलूँ मैं मॉनिटर, तो एक ही बात है। तो मेरे बारे में ही कुछ ऐसा जो लोगों के लिए तारीफ़ का काम करता हो या लोगों के लिए एक मुझे और बेहतर से समझने के लिए काम करता हो। सपोज़ करिए कि आप हैं एक, आपको कोई भी कहता है लड़का या फिर कोई कहता है लड़की, मगर आप एग्जैक्टली क्या हैं? एग्जैक्टली आप कॉम्प्लीमेंट अपने साथ जोड़ोगे, कहीं पर आप बोलोगे कि मैं स्टूडेंट हूँ, कहीं पे आप घर में बैठे हो तो बोलोगे मैं भाई हूँ, कहीं पे आप बाहर हो तो हो सकता है कि भाई की जगह आप बोलो बहन है, कहीं पर आप बेटी बोलोगे अपने आप को, कहीं बेटा बोलोगे। तो ये जो वर्ड्स जोड़ रहे हो आप अपने साथ में, that call the complement. Complement exactly होता है कि उसी के विषय में और कुछ भी डिस्क्राइब कर देने वाला, इस तरह से। तो यहाँ पर ये चीज़ आप समझिएगा कॉम्प्लीमेंट। और कॉम्प्लीमेंट क्या होता है एग्जैक्टली, कभी-कभी किसी एक वर्ड से भी यूज करके बता देते हैं और कभी-कभी उसके लिए हम छोटा सा सेंटेंस यूज करते हैं जो अधूरा तो होता है बट वो फ्रेज कहलाता है यहाँ पर। तो इसी तरह के कॉम्प्लीमेंट से हम लोग सेंटेंस को कंप्लीट करते हैं। नेक्स्ट सेंटेंस में कहा जाता है पीपल चूज। अब चूज जो है सेकंड फॉर्म में लिखा चॉज और हिम, उसे चूज किया। चूज का मतलब होता है चुनना, किसी को सेलेक्ट कर लेना। तो यहाँ पर सेलेक्ट किया हिम, हिम का मतलब उसे, लड़के के लिए कहा जाएगा। और क्या चूज किया? दियर लीडर, अपना नेता। तो यहाँ पर ये एक नाउन है, एग्जैक्टली नाउन बन रहा है, एक वर्ड में है इसलिए दियर लीडर, उनका नेता। नेक्स्ट सेंटेंस में कहा जा रहा है वी नेम्ड। नेम्ड का मतलब है नामकरण करना या नाम रखना किसी का। द बॉय, लड़के का नाम हमने क्या रखा? मोती। अब यहाँ पे मोती ये समझ समझ जाना कि कुत्ते का नाम होता है, तो हम लोग जनरली रख लेते हैं, लेकिन फिर भी ये नाम कभी-कभी किसी लड़के का भी हो सकता है। तो यहाँ पर उसका नाम जो है मोती रखा, उसका नाम रखा गया। इस तरह से यहाँ पर भी एक वर्ड से पता चल रहा है कि ये नाउन है, एग्जैक्टली उसका नाम है, तो यहाँ पर भी क्लियर हो रहा है। नेक्स्ट सेंटेंस में देखें कि लिखा है दे इलेक्टेड। इलेक्टेड का मतलब होता है सेलेक्ट करना। जैसे चुनाव के माध्यम से किसी को अगर इलेक्ट किया जाता है तो वहाँ पर इलेक्टेड कहलाता है। जब चुनाव होते हैं, वोटिंग करते हैं, तो वोटिंग करने के बाद जब कोई आदमी सेलेक्ट होता है तो उसको सेलेक्टेड नहीं कहते, इलेक्टेड कहते हैं उस जगह पर। तो यहाँ पर इलेक्टेड है हिम, उसे हमने इलेक्टेड किया, उसको क्या किया elected? The leader of the party, संस्था का या पार्टी का नेता। अब यहाँ पर देखिए पूरा फ्रेज बना दिया गया, केवल लीडर कहते तो हमारा लीडर होता वो, लेकिन पार्टी का लीडर है वो, हमारा लीडर नहीं, एग्जैक्टली पार्टी का लीडर, जो पूरी पार्टी बनने वाली उसमें। तो एग्जैक्टली जो है ये नाउन फ्रेज है, इस जगह पर पूरा का पूरा एक सेंटेंस बना रहे हैं, इसलिए यह नाउन फ्रेज कहलाता है। नेक्स्ट में कहा जा रहा है वी चूज हिम। अब ये प्रेजेंट का इंडेफिनिट सेंटेंस है। We choose him captain of the team. हमने कैप्टन उसे अपना नहीं चुना है, बल्कि टीम जो पूरी हमारी है उस टीम का कैप्टन। तो यहाँ पर ये फ्रेज बना रहा है, फ्रेज छोटा सा सेंटेंस, जब भी आप फ्रेज दिमाग में आएगा तो तुरंत समझ जाइए एक अधूरा सेंटेंस जो काम को किसी सेंटेंस के साथ में जुड़कर उसको पूरा करता है, समझाता है पूरी बात को। तो यहाँ पर ये कॉम्प्लीमेंट या फ्रेज के तौर पे काम करता है। तो ये थे एग्जैक्टली predicate के हिस्से जो हम अलग-अलग डिवीजन करते हैं। टेबल नंबर सेवन को हम अगले एपिसोड में समझेंगे, आगे समझेंगे कि इसमें टेबल नंबर सेवन में किस तरह से डिवीजन मिलते हैं देखने को, कैसे कैसे हम वहाँ पे और भी पार्ट को predicate वाले हिस्से से आउट कर सकते हैं, निकाल सकते हैं समझने के लिए। तो आई होप कि आज की सीरीज़ में आपको काफ़ी कुछ चीज़ें सीखने को मिली होंगी, काफ़ी कुछ चीज़ें कवर हुई होंगी। क्लास टेंथ और नाइन्थ के लिए तो ये हेल्पफुल है। जैसा कि मैंने पहले भी कहा है कि ये सी टेट और यूपी टेट एग्जामिनेशन जो होने वाले हैं उसके लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट एक सेक्शन है। तो बने रहिए चैनल पे, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और एक ऐसे नए वीडियो नए लेक्चर के साथ फिर मिलेंगे। तब तक के लिए स्टे हैप्पी, स्टे सेफ।